इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स जो है वो बहुत तेजी से यहाँ पे इवॉल्व कर रहे हैं और मार्केट में आपको बहुत सारे brands देखने को मिलते हैं। लेकिन एक बात बता सकता हूं, हर एक ब्रांड खरीदने लायक नहीं है और जितने भी अच्छे ब्रांड है ना उनमें से कोई भी परफेक्ट नहीं है। सबके अंदर कुछ ना कुछ कमियां हैं और हर एक की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग अलग brands यहां पर आपको देखने को मिलते हैं। तो India में उनके बारे में बात करने वाला हूं जो ऑब्वियसली टॉप थ्री के अंदर आते हैं, जो मार्केट में अच्छी पोजीशन अचीव कर रखी है। प्लस कुछ ऐसों के बारे में बात करेंगे जो यहाँ पे आपको अपकमिंग देखने को मिलने वाले हैं। और मार्केट में इलेक्ट्रिक 2-wheeler की जो स्टेट है 2023 के अंदर वो आपको क्या देखने को मिल रही है, चलिए इन सब के बारे में बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले हम जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो एक ऐसी कंपनी है जो देखा तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो बेस्ट सेलिंग लिस्ट होती है उसमें सबसे नीचे आया करते थे, लेकिन धीरे धीरे लिस्ट में इतनी तेजी से जंप मारा है कि पहले तो टॉप थ्री में आए और अभी सेकंड पोजीशन अचीव कर ली है और हो सकता है कुछ समय बाद ये कंपनी फर्स्ट पे आ जाए। अगर अभी तक गेस नहीं कर पाए हो तो यहाँ पे मैं बात कर रहा हूं टीवीएस की। टीवीएस की iQube मैंने यहाँ पे चेकआउट करी थी और उसको देख के एक वर्ड में बोल सकता हूं कि ये नो नॉनसेंस स्कूटर है, क्योंकि एक ऐसा इलेक्ट्रिक 2-wheeler है जिसके अंदर वो कोई भी फालतू चीज देखने को नहीं मिलती। TVS iQube की स्पेशलिटी कि आपको पॉइंट ए से पॉइंट बी जाना है, ये यहाँ पे अच्छे तरीके से काम निकाल देगा। एक सिंपल सा है, आप चाबी लाओ, स्टार्ट करो, यहां से वहां जाओ, वहां से आओ, घर में चार्ज करो, बस सिंपल सा कंसेप्ट है। और ये TVS iQube दे रहा है अराउंड वन लाख के प्राइस पॉइंट पे काफी अच्छा स्कूटर है। अवेलेबिलिटी आपको टीवीएस के शोरूम पे देखने को मिल रही है। टीवीएस इसकी सर्विसिंग वगैरह कर रहा है और बहुत तेजी से पैन India स्टैब्लिश कर रहे हैं। और पिछले कुछ महीनों में जो ग्रोथ मैंने देखी है टीवीएस की वो बहुत ज्यादा एक्सेप्शनल है और देखा तो सड़कों पर भी टीवीएस बहुत देखने को मिल रहा है। ये कुछ पर्सनल ऑब्जर्वेशंस थी मेरी। हालांकि बात किया तो इसके अंदर आपको बीएलडीसी हब मोटर देखने को मिलती है। अब हब मोटर की इंप्लीमेंटेशन करने का रीजन ये रहता है क्योंकि वो सस्ती पड़ती है, इसलिए हब मोटर आपको जो बजट स्कूटर्स होते हैं वहां देखने को मिलती है। लेकिन हब मोटर के साथ प्रॉब्लम पता है क्या है, वहां पर यह कि अगर आपको कभी चढ़ाई पर चढ़ना तो ज्यादा पावर लगती है। इसके साथ ही यहां पर अगर आपको ज्यादा स्पीड चाहिए, पिकअप चाहिए तो वो अवेलेबल नहीं होता। इसके साथ एक और चीज होती है हब मोटर के साथ कि उसमें रेंज देखने को नहीं मिलती। TVS iQube promise करता है रेंज 100 किलोमीटर की, लेकिन रियलिस्टिक रेंज उसमें मिलती है ना वो 70 टू 75 किलोमीटर की मिलती है। यस yes. और यहां पर देखा तो टीवीएस वाले iQube का एक S model भी निकालते हैं जिसके अंदर कुछ स्मार्ट फीचर्स उन्होंने डाल दिए, लेकिन मेरी नजर में S और जो नॉर्मल वर्जन आता है वो सेम ही है, सिर्फ स्मार्ट फीचर्स का फर्क है। बैटरी पैक सेम देखने को मिलता है जिस कारण से रेंज भी सेम है। महंगा मॉडल आता है उसे आप अवॉइड कर सकते हैं और बजट में देखा जाए तो काफी सही चॉइस हो जाता है। इसके साथ ही बात किया तो इसका ST वाला वर्जन भी आता है, लेकिन वो मार्केट में है नहीं। शोरूम में पता किया था, उनको भी इसके बारे में कुछ ज्यादा पता नहीं। उस वर्जन के अंदर 4.5 किलोवाट आवर की बैटरी है और India में जो फेम टू सब्सिडी है ना वो किसी भी इलेक्ट्रिक 2-wheeler को तभी मिलती है जब उसके अंदर चार किलोवाट आवर से कम की बैटरी हो। इसीलिए देखा जाए तो शायद उसकी प्राइसिंग कंट्रोल नहीं कर पा रहे, लेकिन अभी भी शायद इंतजार करना पड़ेगा ST वाले वर्जन के लिए, क्योंकि ऑलमोस्ट एक साल होने को आ गया। लेकिन किसी को अगर एक बेसिक स्कूटर चाहिए, सिटी के अंदर चलाना है, रेंज कम है, ज्यादा पहाड़ी एरिया, चढ़ाई ज्यादा नहीं है ना, iQube एक काफी अच्छी चॉइस हो जाता है। इसके बाद मैं बात करने वाला हूं Ather कंपनी के बारे में। India में जो सबसे लंबे टाइम से जो इलेक्ट्रिक स्कूटर सक्सेसफुली बिक रहा है ना वो Ather है। Ather 450x gen 3 उन्होंने पिछले साल अनाउंस किया था। Ather की सबसे अच्छी बात है कि कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट लाते रहते हैं। उन्होंने डिजाइन सारी चीजें हार्डवेयर को ट्राई करा है, टेस्ट किया अच्छे तरीके से इंडियन कंडीशंस में। इसके साथ ही सॉफ्टवेयर में अपडेट्स लेकर आ रहे हैं। Ather स्टैक 5 देखा जाए तो उनका सॉफ्टवेयर के यूआई का नाम है, जिसके अंदर काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स है। इवन ये इकलौता Electric Scooter India में जहां पे आपको गूगल मैप्स का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको ऑटो होल्ड का भी सपोर्ट है, जिसके अंदर गाड़ी अगर आपने चढ़ाई पे चढ़ा दी तो गाड़ी वहीं पर रुकी रहेगी, वो आपकी पीछे नहीं खिसकेगी। इसके साथ ही बात है कि जहां जहां पे Ather की शोरूम्स अवेलेबल है उन उन सिटीज के अंदर आपको Ather के चार्जर्स देखने को मिलते हैं। और देखा जाए तो India में इलेक्ट्रिक 2-wheeler के अंदर सबसे बड़ा चार्जिंग नेटवर्क Ather कंपनी के पास। ये कुछ प्लस एडवांटेजेस है Ather के। इसके साथ ही एक्सपीरियंस सेंटर में जाती यहाँ पे आपको प्रीमियमनेस देखने को मिलती है। तो 1.5 लाख रुपए में आपको गाड़ी के अंदर क्या मिलेगा? देखो 1.5 लाख रुपए के अंदर जो कंपनी यहाँ पे जो रेंज क्लेम करती है वो ARAI वाली तो 146 किलोमीटर के अराउंड है, लेकिन यहाँ पे Ather वाले प्रमोट करते हैं ट्रू रेंज को, जो कि क्लेम किया जाता है 105 किलोमीटर। क्या 105 किलोमीटर Ather का 450X यहाँ पे ले जा सकता है? देखो बिल्कुल ले जा सकता है, क्योंकि 450X के अंदर मोड्स आते हैं और जो इको मोड होता है उस मोड के अंदर ये लोग अचीव कर सकते हैं 105 किलोमीटर की रेंज को। अगर बैटरी में 100% तक चार्ज करूं और इसको बिल्कुल ही डिस्चार्ज करूं ना, और ऊपर से बात है कि रैप मोड के अंदर पिकअप बहुत अच्छा देखने को मिलता है आपको। पावर परफॉर्मेंस दोनों का एक अच्छा मेल है। लेकिन बात करें फीचर सेट की, जिसका आपको एक्सपीरियंस मिलता है वो यहाँ पे काफी अच्छा है। अगर आप Ather 450X का वीडियो देखना चाहोगे आने वाले फ्यूचर में, नीचे कमेंट में जरूर बताना इस बात को। इसके साथ ही बात करें तो Ather वालों का एक और मॉडल आता है 450 प्लस, वो देखा जाए तो उसके अंदर रेंज भी थोड़ी कम मिलती है, 85 किलोमीटर के अराउंड वो प्रॉमिस। तो 450x gen 3 इसको भी आप ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको पावर परफॉर्मेंस और स्टेबल प्रोडक्ट चाहिए, और Ather अगर आपके शहर में और एकदम प्रीमियम लेना चाहते हैं तो यहां पर ये हो जाती है। इसके साथ ही जो तीसरी कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं वो देखा तो India में सबसे ज्यादा बिकता है और वो है OLA Electric। अब ओला के अंदर आपको S1 Pro, S1 और S1 के भी दो अलग अलग मॉडल देखने को मिलते हैं, क्योंकि पिछले कुछ महीनों में इन्होंने काफी सारे चेंजेस कर दिए। देखो सबसे पहले तो बात करना चाहूंगा कि ola S1 Pro में जो रेंज मिलती है वो AREI वाली बोलते हैं लोग 181 किलोमीटर, लेकिन यहाँ पे इको मोड में बोलते हैं 170 किलोमीटर और नॉर्मल मोड में बोलते हैं 135 किलोमीटर। लेकिन आप लोगों को पता है कि ola S1 Pro में एक्चुअली में रेंज कितनी मिलती है? देखो इको मोड जो है वो हमेशा के लिए सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि उसके अंदर स्पीड कम है, एक्सेलरेशन कम है और चढ़ाई पर दिक्कत देता है, इसलिए नॉर्मल मोड ही रिकमेंड किया जाता है। और नॉर्मल मोड में क्या 135 किलोमीटर अचीवेबल है? बिल्कुल अचीव आप यहाँ पे कर सकते हैं। सिंगल आदमी बैठ के चला रहा है और इसके अंदर अगर आप लंबे समय तक नॉर्मल मोड के अंदर चलाएंगे तो अचीवेबल किया जा सकता है। लेकिन बात यह कि एकदम से जब बैटरी यहाँ पे कम होती है तो ऑटोमेटिकली इको मोड के अंदर आ जाता है, जहां पर ये बैटरी बचाने की कोशिश करता है, लेकिन उस चक्कर में आपको पावर उतनी देखने को नहीं मिलती। साथ में अगर कोई बैठा भी हो ना तब भी 100 किलोमीटर सिटी राइड के अंदर ओला के अंदर अचीव कर सकते हैं। S1 Pro की ये बात है, इसीलिए अपनी रेंज के कारण ये ज्यादा बिकता है। प्लस इसका जो प्राइस पॉइंट है वन लाख थर्टी थाउजेंड लोगों को ये चीज यहाँ पे काफी पसंद आती है कि कम प्राइस के अंदर उन्हें ज्यादा रेंज मिल रही है और यही एक रीजन है कि यहाँ पे ज्यादा बिकता है। लेकिन इसके बाद जो अगला मॉडल है ना वो थोड़ा सा सही लगता है, जो कि ola S1 आता है थ्री किलोवाट आवर बैटरी के साथ, लगभग एक लाख से एक लाख दस हजार रुपए कीमत आती है। लेकिन इस मॉडल के अंदर यह कि आपको हाइपर मोड देखने को नहीं मिलता जो S1 Pro में, क्रूज कंट्रोल जैसा फीचर उन्होंने यहाँ पे हटा दिया और बैटरी कम कर दी है। लेकिन बात की जाए तो ola S1 के अंदर भी क्लेम किया जा रहा है हंड्रेड किलोमीटर के ऊपर की रेंज को, लेकिन ये रियलिस्टिक वर्ल्ड के अंदर देखा जाए तो आपकी अस्सी नब्बे किलोमीटर की जो रेंज होती है ना वो रियलिस्टिकली अचीव कर सकता है। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पर आपको एक और मॉडल इन्होंने निकाला है ola S1 का टू किलोवाट आवर बैटरी वाला मॉडल, और उसके अंदर देखा तो आपको शायद रियलिस्टिक रेंज लगभग सिक्सटी सेवेंटी किलोमीटर तक ही देखने को मिलेगी। ये एक्सपीरियंस सेंटर ओपन करें जहां पे लोग जाके एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं और यहाँ पे अगर गाड़ी में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो वहां पे उस चीज को सॉल्व कर सकते हैं। अभी देखा जाए तो जहां तक मैंने लास्ट चेक किया था ये तकरीबन चार सौ शहरों में है, तो अगर ओला कोई लेना चाहता है तो एक बार एक्सपीरियंस सेंटर में जाए, एक्सपीरियंस करे और उसी के बाद जा कर ले, क्योंकि अगर आपके घर के पास अगर एक्सपीरियंस सेंटर है और फ्यूचर में कोई दिक्कत आती है तो कम से कम आप जा सकते हो, किसी से बात कर सकते हो। अगर आप किसी ऐसे एरिया में हो जहां से एक्सपीरियंस सेंटर बहुत दूर है तो लोगों को यहाँ पे दिक्कत आती है। लेकिन वहीं बात करें ओला के S1 Air के बारे में, क्या देखो S1 Air के बारे में बात करें तो ये जो प्रोडक्ट था ये उन्होंने अक्टूबर में बताया था, लेकिन हाल ही में फरवरी के महीने के अंदर इन्होंने इस चीज को पूरा चेंज कर दिया। सबसे पहले तो ola S1 Air के अंदर यहाँ पे प्रॉमिस कर रहे थे 2.5 किलोवाट आवर की बैटरी को, जो कि 85,000 के अंदर अवेलेबल थी। लेकिन अभी उन्होंने रिफ्रेश करके क्या कर दिया पता है, इस बैटरी का साइज कम कर दिया two kilowatt hour eighty five thousand rupees में, फिर एक लाख रुपए में थ्री किलो वाट आवर बैटरी का वर्जन ले जा रहे हैं, फिर एक लाख दस हजार में ले जा रहे हैं ये अपनी फोर किलो वाट आवर बैटरी का वर्जन। अब देखा जाए तो यहाँ पे जिन लोगों ने शुरुआत में बुक कर दी थी एटी थाउजेंड रुपीज के प्राइस में two point five kilo watt hour वाला वर्जन, वो लोग यहाँ पे प्रॉफिट में रह गए, क्योंकि उन्हें अस्सी हजार रुपए देने पड़ेंगे, लेकिन उन्हें एक लाख वाला मॉडल यहाँ पे अस्सी हजार में मिल जाएगा। तो डेफिनेटली वहां पर एक वैल्यू फॉर मनी यहाँ पर बनेगी। लेकिन जो रेगुलर प्राइस रहता है एट्टी फाइव थाउजेंड और वन लाख वाला, तो वन लाख वाले में पंद्रह हजार रुपए का सिर्फ एक किलो वाट आवर बैटरी के लिए, वो थोड़ा सा यहाँ पे ज्यादा लगा। हालांकि अगर मैं बात करूं उसके अंदर आपको एग्जैक्टली में रेंज कितने की मिलेगी, तो यहाँ पे मैं बता सकता हूं कि जो बेस मॉडल होगा ola S1 Air का, वहां पे आप रियलिस्टिक रेंज जो एक्सपेक्ट कर सकते हैं ना वो लगभग पचास किलोमीटर की एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे जो S1 Air का थ्री किलो वाट आवर वाला वर्जन होगा वहां पे आप साठ से सत्तर किलोमीटर की रेंज एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और जो फोर किलो वाट आवर बैटरी वाला वर्जन होगा S1 Air का, वहां पे अस्सी टू नाइंटी किलोमीटर की जो रेंज होती है वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। अब पूछोगे ऐसा क्यों, क्योंकि जो S1 Air है ना वो इन्होंने पूरी तरीके से रीडिजाइन किया। जहां तक मुझे पता चला इसके अंदर अभी आपको हब मोटर देखने को मिलती है जो उतनी एफिशिएंट नहीं है, जिस कारण से जो रेंज है वो यहाँ पर रिड्यूस हुई है। अगली चीज जहां तक मैंने सुना है इसके अंदर आपको रीजनरेटिव ब्रेकिंग देखने को नहीं मिलेगी। ये बात मैंने सुनी, इसके बारे में कंफर्मेशन नहीं बोल सकता, लेकिन इसका भी शायद कहीं ना कहीं रेंज पे इफेक्ट पड़ेगा। यहां तक कि देखा तो इनकी चैसी पूरी तरीके से रीडिजाइन करी इन्होंने, जो डिस्प्ले आपको S1 Air में मिलेगा वो 480p का डिस्प्ले मिलेगा, वहां पे आपको ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगे जबकि S1 में डिस्क ब्रेक आते हैं। ऐसे कई जगहों पे उन्होंने कॉस्ट कटिंग वगैरह करी है और पूरे प्रोडक्ट को रीडिजाइन उन्होंने करा। हालांकि देखने में सेम लगता है लेकिन ये प्रोडक्ट कंप्लीटली डिफरेंट है। तो इसके बारे में हम ज्यादा बात तभी कर पाएंगे जब यहाँ पे इसकी टेस्ट राइड्स होंगे, डिलीवर होना शुरू हो जाएगा। खैर इसके साथ ही कुछ और अपकमिंग स्कूटर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे हमेशा इलेक्ट्रिक स्कूटर के नाम पे Simple One आता है। Simple One के बारे में लास्ट अपडेट जो आया था वो आया था जनवरी में, जहां पे इनकी फैक्ट्री यहाँ पे तैयार हो गई थी, लेकिन तब से लेके आज तक इनके ऊपर से कोई भी आपको अपडेट देखने को नहीं मिला। लास्ट अपडेट हमने यही सुना था कि अप्रैल 2023 के अंदर ये लोग अपनी डिलीवरीज शुरू करेंगे, लेकिन वो डिलीवरीज भी अभी शुरू नहीं हो पाई है। तो अब देखने वाली बात है कि Simple One यहां पर कब आता है, किस रूप में आता है। अगली बात आती है यहाँ पर कुछ Electric Bikes की। इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में बात करें तो यहाँ पर रिवोल्ट वाले भी अपनी बाइक के अंदर चेंजेस कर रहे हैं, नए अपग्रेड्स लेकर आ रहे हैं। अच्छी बात है क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने मार्केट लूज कर दिया था। इसके साथ ही टॉर्क की क्रेटोस है, वो भी एक अच्छी बाइक है, लेकिन वो भी लिमिटेड जगह अवेलेबल है। और जो अल्ट्रा वायलेट बाइक है वो तो यार अल्ट्रा प्रीमियम कैटेगरी के अंदर यहाँ पे घुस जाती है। हालांकि इसके साथ ही ओला की बाइक के बारे में भी इंफॉर्मेशन ये निकल कर आई थी कि वो भी अपनी बाइक लाने वाले, लेकिन इस साल अपनी बाइक को सिर्फ दिखाएंगे, सड़क पर वो अगले साल आएगी। लेकिन इसके साथ ही बात करें जो ट्रेडिशनल ऑटो मैन्युफैक्चरर्स है ना, वो भी यहाँ पे लगे। जिसकी बात करें होंडा की, और Honda Activa Electric भी आने वाली है, जिसके बारे में बोला जा रहा है कि वो दो मॉडल निकालेंगे, एक होगा स्वैपेबल बैटरी के साथ और एक होगा यहाँ पे एक फिक्स बैटरी के साथ, जहां पे आप उसे चार्ज करेंगे। कीमत क्या होगी, रेंज क्या होगी, इसके बारे में आइडिया नहीं है। इसी के साथ ही जो सुजुकी है वो भी अपनी बर्गमैन का एक इलेक्ट्रिक वर्जन निकालने वाली है, जिसे अभी वो टेस्ट कर रही है। इसके साथ ही हीरो मोटोकॉर्प की तरफ से विडा आती है। देखा जाए तो विडा के आपको एक्सक्लूसिवली अलग शोरूम्स देखने को मिलेंगे, हीरो मोटोकॉर्प के शोरूम पे नहीं होगी, और अभी उसके शोरूम बहुत ही लिमिटेड एरियाज में धीरे धीरे एक्सपेंड कर रहे हैं, तो उसके एक्सपेंशन में देखा तो टाइम लग रहा है। उसके कंपेरिजन में टीवीएस ने अपने एग्जिस्टिंग नेटवर्क को यूज करते हुए बहुत तेजी से एक्सपेंड किया। और हालांकि अगर आप कोई भी इलेक्ट्रिक 2-wheeler India में ले रहे हैं तो एक प्रो टिप देना चाहूंगा, आप उसके एक्सपीरियंस सेंटर पे जाइए, उस गाड़ी की एक बार टेस्ट राइड लीजिए और अगर आपको गाड़ी पसंद आए तभी लीजिए। जो कंपनी जो क्लेम करती है ना उसके भरोसे मत रहिए, कंपनी वाले कई बार काफी क्लेम्स बड़ा चढ़ाकर बताते हैं। एक बार गाड़ी को टेस्ट ड्राइव कीजिए या फिर कोई ओनर है उससे पूछिए और उसके बाद गाड़ी जाकर अगर आप लेंगे ना तो आपको आपके पैसे की सही वैल्यू फॉर मनी मिलेगी। इसके साथ ही बात करें फ्यूचर में इनके प्राइसेस के साथ क्या हो सकता है, जो इंटरनेशनल मार्केट में लिथियम के प्राइसेस थे वो बहुत तेजी से यहां पर नीचे गिर रहे हैं। इसी कारण से अभी के समय में हर एक कंपनी India में इलेक्ट्रिक सेल की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर काम कर रही है, चाहे वो खुद का मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ओपन कर रहा है, खुद की गीगा फैक्ट्री ओपन कर रहे हैं या फिर किसी के साथ पार्टनरशिप कर रहे हैं, लेकिन हर एक कंपनी इसके अंदर काम कर रही है। पता है क्यों? क्योंकि यहां पर जो फेम टू सब्सिडी मिलती है ना, वो सब्सिडी देखा तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 को एक्सपायर होने वाली है, यानी कि आज से लगभग एक साल के बाद ये सब्सिडी नहीं होगी।
और ये एक साल का टाइम है कंपनीज के पास जिसके अंदर वो अपने खुद के सेल्स यहाँ पे बना ले। तो यहाँ पे एक छोटा सा कंफ्यूजन आता है लोगों को कि यहाँ पे एक साल के बाद अगर गाड़ी लेंगे और सब्सिडी यहाँ पे खत्म हो गई तो गाड़ी का रेट कम होगा कि महंगा होगा, क्या होगा। देखो एक बात बता सकता हूँ, एक साल के बाद जो कंपनी यहाँ पर अपने खुद के सेल बना रही होगी वो अपने गाड़ी के रेट उसी प्राइस पॉइंट पर मेंटेन रखेगी। लेकिन आप ये नहीं समझ सकते कि India में सेल बनने के बाद कीमतें एकदम से कम हो जाए। बेस्ट के सिनेरियो यहाँ पर पता है क्या होगा, जो पेट्रोल गाड़ी रहती है और जो इलेक्ट्रिक गाड़ी रहती है ना, इनकी कीमतें बराबर आ जाएंगी। आप ऐसा नहीं समझ सकते कि पेट्रोल गाड़ी को अंडरकट करके और सस्ते में इलेक्ट्रिक आ गई, ऐसा नहीं होने वाला। बाकी इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने अलग गाड़ी को चेकआउट किया था, रिसर्च करी थी और काफी सारी चीजें करी थी। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन या किसी पर्टिकुलर गाड़ी के ऊपर अगर आप कोई वीडियो वगैरह देखना चाहते हो तो नीचे कमेंट बताना ना भूलना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.